सब्सक्राइब करिए Job Index को ताकि आपको गवर्नमेंट जॉब्स के रिगार्डिंग रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Artificer Apprentice Indian Navy में ज्वाइन करता है तो उसकी लाइफ कैसे होती है, क्या बेसिक पर्क्स मिलते हैं, कब प्रमोशन होता है, फुल एनालिसिस करेंगे, किस टाइप की जॉब है, आपको करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, प्रमोशन, सैलरी, रैंक स्ट्रक्चर, सब कुछ छोटा मोटा कवर करूँगा। डिटेल एस्पेक्ट में अगर कोई सब्जेक्ट में आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए कि सैलरी कितनी होती है, कितने रैंक पे, प्रमोशन कैसे होगा या डिटेल लाइफ कैसे होगी, तो इस चैनल पे और वीडियोस पड़ी हुई हैं, आप वो देख सकते हो, आपको उससे हेल्प मिलेगा। इसमें मैं आपको एक कवर करके बताऊंगा कि ज्वाइनिंग टाइम यानी जब चिल्का आप चले जाते हो, आपका इनिशियल मेडिकल हो गया है, आपने रिटन एग्जामिनेशन अच्छे मार्क्स से क्लियर कर दिया है, फिजिकल फिटनेस क्लियर कर दिया है, तो आपकी मेरिट बनेगी। मेरिट बनेगी तो आप जाओगे आईएनएस चिल्का में ट्रेनिंग के लिए, नौ हफ्तों की इनिशियल ट्रेनिंग मेडिकल्स के बाद। जब आप फिट फिट होके उधर जाओगे तो बेसिक ट्रेनिंग होगी। ट्रेनिंग में क्या होगा, ट्रेनिंग में आपको दौड़ाया, भगाया, स्विमिंग कराया, ड्रिल परेड थोड़ा बहुत पढ़ाया, शिप के बारे में बताया, कैसे नेवी काम करती है, ये सब थोड़ा सा बताया जाएगा क्योंकि आपको ये सब चीज़ें नहीं पता होती। मिलिट्री लाइफ कैसे होगी ये सब आपको बताया जाएगा। तो ये नौ हफ्ते आपकी लाइफ के बहुत हेक्टिक होने वाले हैं, बहुत आपको ट्रेन करा जाएगा, फौजी स्टाइल में ट्रेन करा जाएगा, तो ये सब आप देखोगे। इस टाइम पे आपको बिल्कुल टाइम नहीं मिलेगा, नौ हफ्ते खुद पे टाइम स्पेंड करने का टाइम बहुत कम मिलेगा कि आप अपने खुद के लिए टाइम निकाल लें, कुछ पढ़ लें अलग से, ये सब टाइम आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा। नौ हफ्तों की ट्रेनिंग में आपको बिल्कुल कोई टाइम नहीं मिलेगा, सिर्फ ट्रेनिंग के रिलेटेड आपको तैयार होके जाना है। खर्चा, सैलरी, हाँ आपकी सैलरी स्टार्टिंग के दिन से शुरू हो गई है, पर क्योंकि आप ट्रेनिंग में हो इस समय आपको पूरी सैलरी नहीं मिलेगी जो बाद में आपको मिलेगी। इस समय आपको एक स्टाइपेंड दे दिया जाएगा, मंथ में चौदह हज़ार छः सौ रुपये का स्टाइपेंड है, जो डिडक्ट होने के बाद आपको हो सकता है दस ग्यारह हज़ार रुपये आपके हाथ में मिले, बेसिक थोड़ा बहुत खर्चा निकाल के। और वो जो दस ग्यारह हज़ार भी जो आपके काम आएंगे वह भी आप लोकल उधर ट्रेनिंग बेस के अंदर जूस पीना चाहिए, ट्रेनिंग बेस में कुछ यूनिफॉर्म खरीदना, खर्चा करना, उस सब पे आप खर्चा कर दोगे तो आप अपने लिए उसको रेयरली यूज़ कर पाओगे। तो करीबन वो स्टाइपेंड आपको मिलेगा नौ हफ्ते की ट्रेनिंग के बाद। और उसके बाद जब आप नेक्स्ट एडवांस प्रोफेशनल ट्रेनिंग में चले जाते हो तो आपका प्रोफेशनल ट्रेनिंग भी डिवाइडेड है फेजेज़ में, फेज़ वन का, फेज़ टू का, ऐसे अलग-अलग ट्रेनिंग आपकी डिवाइडेड होती है। तो उन ट्रेनिंग में इन बिटवीन क्या पता आप जब शिप पे हो, एक बार आपका पूरा पिछला जो पिछले आठ महीने, नौ महीने, एक साल का लमसम अमाउंट आ जाता है जो आपको नहीं मिल रहा होता, आपको सिर्फ स्टाइपेंड मिल रहा होता है तो पूरा पैसा आ जाता है। जिस दिन से वो पूरा पैसा आ जाएगा फिर उसके बाद आपकी रेगुलर जो सैलरी है वो स्टार्ट हो जाती है, जो करीबन चौंतीस हज़ार रुपये के आसपास आपको मिलती है। सब इसमें टेक्निकल पे लगा लो, आप इसमें मिलिट्री सर्विस पे लगा लो, ये सब लगाने के बाद और जो डिडक्शन होना है आपका N G I S insurance का पाँच हज़ार कटना है या आपका प्रोविडेंट फंड का पंद्रह सौ रुपये कुछ कटना है, वो सब कटने के बाद आपके हाथ में कुछ चौथा, चौंतीस हज़ार रुपये आते हैं। एक साल के बाद, एक साल के बाद से आना शुरू हो जाते हैं आपका प्रोफेशनल ट्रेनिंग में। डिप्लोमा अगर आप कर रहे हो तो आप डिप्लोमा में भी डेढ़ साल का आपका पूरा कोर्स हो जाएगा, स्टार्टिंग से लेके डेढ़ साल नौ हफ्ते हटा दो उसमें, तो डेढ़ साल के बाद आपको टेक्निकल पे मिलना भी शुरू हो जाती है, पूरी टेक्निकल पे। ड्यूरिंग ट्रेनिंग आपको भी टेक्निकल पे मिलती है, बट वो हाफ रेट में मिलती है, पूरी नहीं मिलती है। तो उसके भी अलग अलग स्लैब होते हैं, कितना मिलता है क्या नहीं मिलता, वो आप ज़्यादा अंदर जाओगे तो बेटर समझोगे। फिर पुराना जितना पैसा है वो आपको मिल जाएगा, ऐसा नहीं है कि पुराना पैसा नहीं मिलेगा, वो जुड़ रहा है, वो एक साथ आपके अकाउंट में तीन से चार लाख रुपए होके डेढ़ साल बाद, एक साल बाद जब भी आएगा तो अकॉर्डिंगली दो तीन लाख चार लाख जितना आपका बन रहा है वो आपके अकाउंट में आ जाएगा। फिर ट्रेनिंग के बाद आप जब शिप पे जाओगे तो आपकी लाइफ शिप पे काम करने की होगी, क्योंकि आपकी ट्रेनिंग होगी। तो जो ट्रेनिंग यहाँ पर होगी वह प्रैक्टिकल नॉलेज होगी, मशीन्स में आपको कैसे काम करना है, मशीनरीज़ कैसे मेंटेन करनी है, उसको चलाना कैसे है, उसको अगर कुछ ख़राबी है तो उसको सही कैसे करना है किसी इक्विपमेंट में, चाहे वो रडार हो गए, सोनार हो गए, फाइटिंग के इक्विपमेंट्स हो गए, चाहे वो इंजन हो गए, चाहे वो एसीज़ हो गए, ये सारी चीज़ें बड़ी बड़ी जो मशीनरीज यूज़ होती हैं, कमर्शियल प्लांट्स यूज़ होते हैं, उन सब पे आप सीखोगे काम करना। तो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स लर्निंग का बहुत होगा, इक्विपमेंट पे लर्न करना बहुत ज़्यादा होगा। और साथ ही साथ आपको मिलिट्री एटीट्यूड ट्रेनिंग में सिखाया जाता है कि ड्रिल कैसे करनी है, परेड कैसे करनी है, आपको पीटी एक्सरसाइज रनिंग कितने बजे तक करनी है, क्या करना है, ये सब पूरा ट्रेनिंग बेस में सिखाया जाता है। साथ ही साथ एडमिन वर्क, अपना खुद का अपना कबर्ड मेंटेन करना, अपना रूम मेंटेन करना, ये सारी चीज़ें आपको एक्स्ट्रा सिखाई जाती है। इसके बाद जब भी आप ज्वाइन करते हो तो हमेशा आपको स्टार्टिंग के तीन चार पाँच साल छः साल जब तक आपका प्रमोशन अच्छे रैंक में नहीं हो जाता तब तक आपको काम करते रहना पड़ता है। अंदर आपकी नॉलेज जितनी होगी उतनी आपकी इज्जत होगी, आपके सीनियर आपके जूनियर आपको इतना मानेंगे जब जितना आपको जानकारी होगी, आप चीज़ों को समझेंगे, मशीनरी इक्विपमेंट पे जितनी आपको नॉलेज होगी उतना आपको पूछा जाएगा। बाकी अर्निंग आपकी अच्छी है, बाहर लोग आपकी इज्जत करते हैं क्योंकि आप नेवी में काम कर रहे हैं। और आपको कभी-कभी हो सकता है आने वाले नौ साल में ज्वाइनिंग के बाद या आने वाले पाँच छः साल में कभी-कभी ऐसी सिचुएशन आए जो आपको फील करे कि यार मैं तो बहुत ज़्यादा काम कर रहा हूँ, हेक्टिक हो गया है शेड्यूल, बट एक कभी-कभी डिसअपॉइंटिंग मोमेंट हर सर्विस में आते हैं, हर जगह होता है। पर हमेशा कुछ नया चीज़ सीखना है आपको, क्योंकि कभी कभी काम ऐसा होता है जिसमें आप इतना इन्वॉल्व हो जाते हैं कि आप समझ नहीं पा रहे होते कि कैसे इस चीज़ को सही करूँ और सारा चीज़ मेरे को देखना है, मेरे को सही करना है। रिस्पॉन्सिबिलिटी इतनी ज़्यादा हो जाती है कि आप हमेशा कभी कभी नेगेटिव सोचने लगते हैं, अकेलापन फील करते हैं। तो आपको इन चीज़ों को प्रोफेशनली लेना है क्योंकि आपको सैलरी, सरकार आपका सब कुछ देख रही है, घर देख रही है, राशन देख रही है, सैलरी दे रही है, फैसिलिटीज़ दे रही है, अलाउंसेस दे रही है अलग अलग तो आपको ये काम प्रोफेशनली करना पड़ता है। फिर उसके बाद आपको ये चीज़ सीख के इससे कुछ आगे बढ़ने का काम करना पड़ेगा। आपका प्रमोशन जो होगा वो जनरली Artificer फो, फोर से Artificer वन बनने में छः साल लग जाते हैं। फिर उसके बाद चीफ Artificer बनने में, चीफ पेटी ऑफिसर बनने में लगभग अच्छे केस में अगर आपकी कॉम्पिटेंसी अच्छी है, आपकी मेरिट अच्छी है, सीनियरिटी अच्छी है, तो आप लगभग नौ साल में चीफ पेटी ऑफिसर बन जाते हैं। और प्रमोशन फास्ट है, Artificer Apprentice कार्डर का प्रमोशन फास्ट होता है और इन फास्ट प्रमोशन के कारण आपको अच्छा सैलरी पर्क्स, अच्छी ग्रोथ मिलती है। पर टास्क चैलेंजिंग है क्योंकि काम चैलेंजिंग है और 20 साल का इनिशियल एंगेजमेंट है, आपको 20 साल तक काम करना पड़ेगा। 20 साल से पहले अगर आप छोड़ोगे तो पेंशन वगैरह नहीं मिलता आपको। फिर वो केस टू केस बेसिस पे डिपेंड होता है कि आप कैसे छोड़ना चाहते हो, जाना चाहते हो कि नहीं जाना चाहते हो, छोड़ा जाएगा नहीं जाएगा, वो ऑर्गेनाइजेशन पे डिपेंड करता है, वो आपको कोई नहीं बताएगा। आपको सालाना मेडिकल देने पड़ेंगे जो आपको फिट रखेंगे, रनिंग, दौड़ना, भागना, ये सब चलता रहेगा आपके रूटीन में। 20 साल बाद भी जब आप जाओगे तो बिल्कुल फिट रहोगे। फिर अकोमोडेशन मिलेगा रहने के लिए, अच्छी अच्छी जगहों पे आपको घर मिल सकते हैं जहाँ तक हो, और कहीं कहीं पे अकोमोडेशन ना भी मिले, कंडीशन ऐसी हो भी सकती हैं, पर मोस्टली आपको फैसिलिटीज़ और अकोमोडेशन पूरा मिलता है नेवी में। फिर कभी-कभी आपको स्ट्रेसफुल फील होगा जैसा मैंने बताया, पर बहुत कम ऐसा होता है क्योंकि पैसा अच्छा मिल रहा है, ट्रैवल अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं, आप कंट्री के अंदर और कंट्री के बाहर घूमने का मौका कहाँ रेयरली मिलता है, इधर आपको मिलेगा। एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट जा रहे हो, कभी मुंबई, विशाखापट्टनम, चेन्नई, आप अलग-अलग जगह घूम रहे हो, तो ये चीज़ें, गोवा, आपको यहाँ लगेगा कि हाँ मैं ऐसी सर्विस में आया हूँ जो मेरे को घुमा भी रही है साथ-साथ। पर यहाँ पर एक ड्रॉबैक ज़रूर है कि आप अपने फैमिली से थोड़ा दूर हो जाओगे। जो डिस्टेंट की फैमिली है, आपके कज़िन्स हैं, भाई हैं, नाना ताऊ, इन लोगों से आप थोड़ा सा डिस्टेंट हो जाओगे विद टाइम, क्योंकि जहाँ पे रहोगे वहाँ आपको देखना पड़ेगा, साल में दो तीन बार छुट्टी ले पाओगे तो उसमें आप उसी टाइम पे अपने घर वालों से, कज़न वज़न से मिल पाओगे, कंटिन्यूस टच में नहीं रह सकते। ये एक एडवांटेज है। प्लस सी लाइफ है, जब समुद्र में जाओगे तब नेटवर्क नहीं रहेगा, तो वह भी आपके लिए थोड़ा बहुत कभी-कभी डिस्टेंट हो जाएगा। तो I hope यह एनालिसिस आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें।